हाई एब्रिवन फ्रेंड आप सबका फिर से एक बर नए विडियो में स्वागत है तो फ्रेंड हम बात करेंगे 0.0 SP टेबलेट के बारे में तो फ्रेंड 0.0 SP टेबलेट का निर्मा इपका लाइब्रोटिज कॉम्पनी बनाती है यह बहुत बढ़िया और ब्रांड दवा है और इसके साथ में जानेंगे कि 0.0 SP टेबलेट का उप्यो क्या क्या है और इसका यूज कैसे करते है या कैसे काम करती है और इसके फायदे और नुक्सान क्या है इस वीडियो में आप सब जानेंगे तो इस विडियो के साथ फ्रॉब अन तक बने रहे और इसे पहले आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन कर लिजे और अपने भाई को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा मेडिकल से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ तो चलिए सूरू करते हैं तो फ्रेंड मैं डॉक्टर हूँ डॉक्टर अनुक कुमार तो फ्रेंड हम बात कर रहे थे Zero Doll SP Tablet के बारे में तो चलिए जानते हैं सबसे पहले Zero Doll SP Tablet के यूज के बारे में तो Zero Doll SP Tablet का यूज अनेक विमारियों को ठीक करने के लिए उपियों किया जाता है जैसे कमर दर्द, बदन दर्द, सर दर्द, बुखार, अस्टियो अर्थराइटिस, घूमाटोइड अर्थराइटिस, जोडो का दर्द, गठिया, मस्पेशियों में दर्द, अप्रेशन के बाद होने वाले दर्द, चोट लगने वास सूजन होने पे दर्द, कान दर्द, इस सभी बिमारियों को ठीक करने के लिए 0-doll HP tablet का यूज किया जाता है और बात करते हैं 0-doll HP tablet के side effect के बारे में तो friend हम सभी को पता है कि दवा के फायदे के साथ साथ कुछ side effect भी होते हैं जैसे मतलिवा उल्टी होना, पेड़ दर्द होना, सरदर्द होना, चपकर होना, तोच्या के लाल चकते होना, खुजली होना अगर इसमें से किसी भी side effect का पता चलता है अगर वे ठीक नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर से जल संपर करें बात करते हैं, जीरो डॉल एस्पी टबलेट में इस्तेमाल होने वाली समगरी तो फ्रेंड जीरो डॉल एस्पी टबलेट तीन दवाव का मिस्रड है, जैसे एसिकलो फेनाक 100 mg और पारसीटमोल 350 mg, सेराटियो पेप्टिदर्स 15 mg समगरी मिला हुआ है तो फ्रेंड इस टबलेट को आप किसी भी मेटकल से ले सकते हैं, अगर आपको यह टबलेट किसी मार्केट में न मिले या मेटकल में न मिले तो इसका फर्मूला बता कर आप किसी भी कमपनी का ले सकते हैं फ्रेंड अब बात करते है जीरो डॉल एस्पी टेबलेट के खुराक के बारे में तो फ्रेंड इस टेबलेट का खुराक डॉक्टर क्रस्क्राइब करते हैं और डॉक्टर मरीज की स्थिति और वजन और एज के हिसाब से क्रस्क्राइब करते हैं तो इस टेबलेट को एक गोली या दो या तीन पर डे खाना खाने के बाद ली जा सकती है तो आपको यह वीडियो कैसी लगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंट के साथ सेर कीजिए और नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो नीचे कमेंड करके पूछ सकते हैं धन्यबाद